हलो फ्रेंट्स, वेलकम डूमाई चाह, मैं नाम गीता और आप देख रहे हैं टेक्निकल गीता यूडूब चाह, आज बात करते हैं कि आपकी जीमिल की आईडी कोई और तो नहीं यूज कर रहा, यह आप कैसे पता लगा सकते हैं, सम्टाइम आप देखते हैं कि आप अपनी आईडी किसी और के फोन में लॉग इन करते हैं और भूल जाते हैं लॉग आउट करना हैं, उसे ही कह देते हो कि आप लॉग आउट कर देना, तो आप कैसे पता लगा सकते हैं कि वो आपके यूज कर रहा है, यह कोई और वी रिजन हो सकता है कि आपने अपनी आईडी कहीं और लॉग इन की हो तो वह कैसे पता लगाना है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ तो उसके लिए हँ़ फोन स्क्रीन पर चलते हैं जैसे की फ्रेंड अब हम लोग फोन स्क्रीन पर आ चुके हैं तो यहां मैं आपको बताऊंगे किसे पता कर सकते हैं Laptop में भी same यही procedure आपको करना है अगर check करना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहले आपको Chrome Browser को open करना है Open करने के बाद यहां आपको Gmail type करना है Gmail type करने के बाद जो सबसे पहला option आएगा Gmail यह आपको धियां रखना है यहां पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपका जो account है वो open हो जाएगा यह मैंने यहां से आप साइट से देख साथ है तीन लाइन्स है तो आप नीचे last में यहाँ पे बिल्कु last में लिखा उता है कि आप desktop mode में कर सकते हो तो वो हाँ से बियक संवे हो तो यहाँ पे आपको करना जैसे बहुत सारी email से यहाँ पे बिल्कु last में आपको check करना है मैं जूम करके दिखाती हूँ यहां पे आपको अकाउंट की लास्ट जो activity होती है वो show होती है तीन घंटे पहले जो मेरा account open हुआ था वो show कर रहा है इसके बाद यहां पे detail लिखा हुआ है वहां पे आपको click करना है detail पे click करने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं बहुत सारे option आपको show कर रहा है यहां पर बता रहा है कि कौन-कौन से, मोबाइल से यहां विंडो से आपकी जो Gmail की अकाउंट अब वो ओपन की है तो आप इस तरह पता लगा सकते हैं कि किसी और ने तो नहीं आपका अकाउंट यूज किया जहां आपने किसी के लॉग इन किया था तो वो आपका अकाउंट यूज करा ये इस तरह पता लगा सकते हो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज जाने से पहले वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक